कोशागार कादाले से पेंशन प्राप्त कर रहें पेंशन धारियों के लिए आदेश चारी किया गया है इसको लेकर वरिस्त कोशादिकारी सुरज कुमार द्वारा बताया गया कि कोशागार कादाले से पेंशन प्राप्त करने वाले सभी पेंशन धारियों के स्मार्ट फोटो आईडी कार्ड बनाए जा रहे हैं जिनकी प्रकरिया ओफ्लाइन रूप से की जा रही है ऑनलाइन प्रकरिया के माध्यम से कुछ समस्य आ रही है जिसके कारार स्मार्ट फोटो आईडी कार्ट की आफ्लाइन प्रेकरिया सुचारू है और अब तक लगभग 510 पाल स्मार्ट फोटो आईडी कार्ट के लिए आविदन आ चुके हैं आउनलाइन प्रेकरिया का पालन कर उसके लिए भी आविदन करी सबसे पहले में बताना जाओंगा कोसागार निदे साले इस तर से हमें एक आदेश मिला है पाँच में 2020 का है उसमें इसपस्ट किया गया है कि कोसागार से पैंसन पराप्त कर रहे सभी पैंसनों को स्मार्ट ऐडी कार्ड दिया जाएगा इसके लिए निर्दिशित किया गया है कि जोगी पैंसनर्स हैं अपनी समझ सूचना एप्लिकेशन के माध्यम से ओफलाइन माध्यम से देंगे उनलाइन माद्यम से इसमें मना किया गया है कि उसमें कुछ दिक्कत आ सकती है, कुई परिसानी आ सकती है, तो सारा फॉर्म एप्लिकेशन उनका ओपलाइन बढ़ा जाएगा और समझ सुचना है हार्ड कॉपी में उसागार में जमा कराए जाएगी और साथ ये अदिश हो रहा है, वह स्टेट हेल्थ प्लान वाला है है, उसके वारे में मैं उसमें आदेस है कि सभी पैंसनर्स जो भी हमारे राचीं करमचारी हैं, उनको एक स्टेट हेल्थ कार्ड दिया जाएगा, उसके लिए सारी सूचना है उप्लिकेशन आ होक आंलाइन कोई वो नहीं है सारी सुचना है application online भरा जाएगा अगर वो करमचारी है तो उनको जो फिल करने के बाद वो संबंदे डीडियो के पास पहुंचाएगा और डीडियो उसको एप्रूब कर देंगे वो आगे forward हो जाएगा अगर पैंसनर्स हैं तो पैंसनर्स जो भी online form भरेंगे वो हमारे पास आजाएगा यानि कोसा गार्याल आजाएगा उससे हमारे द्वारे एप्रूब कर दिया जाएगा और वो आगे forward हो जाएगा इसमें offline कुछ नहीं है यह पूरा online भरना बहुत साब्धानी प्रूब कर बढ़ना है तो गलत सूचना जो है online अगर बढ़ी जाती अब उनको हम अपने CTS database से मिलान करते हुए उनको आगे forward कर देंगे जैसे के नर्देश दिये गए और इसी के साथ जड़रा बंदन सवाचार के साथ